एपिसोड नंबर 306 की स्टार्टिंग होती है और यान ब्लश कर फूजिन से कह रही होती है। फूजिन चेन जुनजुन अभी भी घर में ही है। तब फूजिन चेन कहता है हाँ जुनजुन सच में बहुत ही ज़्यादा क्यूट है तो हम भी एक बच्चे को जन्म क्यों नहीं देते? तब यान कहती है, जब यान ग्रुप अच्छी तरह से स्टेब्लिश हो जाएगा, तब हम इसकी प्लानिंग करेंगे, ठीक है? और फिर तभी फूजिन चेन उसे किस करने लगता है और फिर यान उससे कहती है, फूजिन चेन मैं सांस नहीं ले पा रही। फिर फूजिन चेन कहता है, यान तुम्हें क्या चाहिए, लड़का या लड़की? तब यान कहती है, ऐसा कहा जाता है कि बेटी अपने डैड की तरह होती है तो इसलिए एक छोटी सी प्रिंसेस अच्छी रहेंगी। और फिर फूजिन चेन उसे पिंच करता है और कहता है, यान कहीं तुम मेरा मज़ाक तो नहीं उड़ा रही हो ना? और अब ऐसा लगता है कि मुझे तुम्हें अपनी एक्साइटमेंट दिखानी ही होगी। और फिर वो उसे किस करते हुए टच करता है और फिर यान कहती है, तुम सच में बहुत ही ज़्यादा बुरे हो। फिर फूजिन चेन उसके चेहरे को छूते हुए कहता है हाँ मैं तुम्हारे लिए बुरा हूँ। और फिर वो उसे किस करने लगता है। और फिर यान कहती है फूजिन चेन क्रिसमस आ रहा है तो तुम गिफ्ट के रूप में क्या लेना चाहोगे? फिर फूजिन चेन उसे किस करने लगता है और उससे कहता है, यान मेरा गिफ्ट तो तुम ही हो। और फिर सीन शिफ्ट होकर वो सभी लोग हमें क्रिसमस मार्केट में दिखाए जाते हैं, जहाँ फूजिन चेन जुनजुन की मॉम से कह रहा होता है, मैंने तो सोचा था कि क्रिसमस ईव पर मैं यान के साथ रोमांटिक रात बिताऊँगा, लेकिन इस छोटे लड़की के कारण मैं ऐसा नहीं कर पाया। और वहीं सामने जुनजुन यान से कह रहा होता है कि ये सभी डेकोरेशन आपकी कंपनी ने किया है। अब यान कहती है हाँ बिल्कुल, और आगे चलो मैं तुम्हें और भी चीज़ें दिखाती हूँ। और फिर वो लड़की फूजिन चेन से कहती है, इन दिनों मेरा और जुनजुन का ख्याल रखने के लिए तुम्हारा शुक्रिया फूजिन चेन। और फिर फूजिन चेन कहता है, क्या तुम कल वापस जा रही हो और तुम्हारे और मिंग जियाओ के बीच में कोई गलतफहमी हो सकती है, क्या तुमने कभी इस बारे में सोचा है? वो कहती है, उस रात जब हम दोनों एक साथ थे उसकी अगली सुबह ही वो बिना मुझे बाय किए चला गया और मुझे नहीं लगता कि ये कोई गलतफहमी है। और अब तुम मुझे माफ करना, जुनजुन मुझे बुला रहा है तो मुझे जाना होगा। ये कहकर वो आगे बढ़ जाती है। तभी फूजिन चेन कहता है लेकिन, और फिर तभी वहाँ पर मिंगजियाओ आ जाता है और चिल्लाते हुए कहता है फूजिन चेन इधर। और उसे वहाँ देख फूजिन चेन हैरानी से मन में कहता है मिंगजियाओ वो यहाँ पर क्या कर रहा है। और फिर मिंगजियाओ फूजिन चेन के पास आता है, तभी उसकी नजर उस लड़की पे पड़ती है और चौंकते हुए मन में कहने लगता है, ये लड़की तो किंगिंग जैसी लग रही है। नहीं वो किंगिंग नहीं हो सकती, क्रिसमस ईव पर वो मुझे बिना अलविदा कहे मुझे छोड़कर चली गई थी। और वहीं किंगिंग जुनजुन से कह रही होती है, जुनजुन क्या तुम्हें ये पसंद है? ये हर किसी के पास होता है तो तुम्हारे पास भी एक होना चाहिए। और तभी किंगिंग की नजर उस पे पड़ती है और चौंकते हुए मन में कहती है मिंग जियाओ। और वहीं मिंग जियाओ भी चौंकते हुए कहता है किंगिंग तुम। और फिर किंगिंग रोने लगती है और यान उससे कहती है किंगिंग क्या तुम ठीक हो? और किंगिंग मुझे माफ करना, मुझे ये नहीं पता था कि मिंग जियाओ भी यहाँ आने वाला है, चलो यहाँ से चलते हैं। और गाइस इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।